दशहरे पर्व के चलते शहर में रावण दहन को लेकर अब तैयारियाँ पूरी कर ली गई है, जहाँ विजयनगर इलाके में कोरोना रूपी रावण दहन कर बुराई पर अच्छाई की जीत का संदेश दिया जाएगा। देखिए ये खास रिपोर्ट।
शहर के पौष इलाके विजयनगर में इस बार कोरोना रूपी रावण बनाया गया है। इस बार कोरोना के चलते जारी हुई प्रशासन की गाइडलाइन के मद्देनजर दर्शकों के लिए मैदान में विशेष गोले बनाए जाएँगे, जिनमें खड़े होकर दर्शक रावण दहन देख सकेंगे। तो वहीं इस बार विजयनगर क्षेत्र में कोरोना से बचाव का संदेश देने के साथ ही रावण दहन किया जाएगा।
विजयदशमी का पावन पर्व हम सभी देशवासियों के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण पर्व होता है। इसी दिन भगवान श्री राम ने अन्याय के प्रतीक रावण का वध करके इस दुनिया को बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत दिलाई थी। उसी प्रकार अभी विगत दो वर्षों से हम देखते आ रहे हैं कि कोरोना महामारी बहुत ज़्यादा अपना पैर फैलाई जा रही है और कई परिवारजनों ने अपने साथियों को इस कोरोना महामारी में अपने परिवारजनों को खो दिया था। तो उसको ध्यान में रखते हुए इस बार शासन द्वारा, प्रशासन द्वारा जो गाइडलाइन तय करी गई है, उसे हम, हमारे विजयनगर रावण दहन उत्सव समिति द्वारा पूर्णतः पालन करते हुए इक्यावन फीट का रावण बनाया गया है, जो कि कोरोना रूपी रावण है। इसको इस बार हम कोरोना का अंत करने के लिए ये विजयदशमी का पर्व बना रहे हैं और भगवान श्री राम से प्रार्थना करते हैं कि भगवान, आपने जैसे रावण का वध करके इस दुनिया को बुराई से निजात दिलाया था, वैसे ही जल्द से जल्द कोरोना से भी हम सभी को निजात दिलाएँ और वापस हमारी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है, आम ज़िंदगी में हम लोग लौट सकें और खुशहाल ज़िंदगी बिता सकें। इस बार हमने ये तय करा है कि हम लोग जो मेला हर बार लगता है, मेले वालों को भी परमिशन का हमने मना कर दिया है कि आप लोग जो प्रशासन की गाइडलाइन है उससे ही पूर्णतः पालन करें और हमारे द्वारा गोल घेरे बनाए जाएँगे पूरे ग्राउंड में और हमारी पूरे कार्यकर्ताओं की टीम व्यक्तिगत तौर पर यह ध्यान रखेगी कि छोटे बच्चे, बड़े सभी लोग मास्क लगा के हमेशा रहें, सैनिटाइज़र का पूर्णतः उपयोग रहेगा, सैनिटाइज़र का वितरण किया जाएगा और उसके साथ साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का पूर्ण रूप से पालन करा जाएगा। ये यहाँ पे तकरीबन हर वर्ष पाँच से सात हज़ार लोग कार्यक्रम में उपस्थित होते हैं, लेकिन इस बार का ऐसा मानना है कि कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए जो न्यूनतम से न्यूनतम संख्या हो सके, सिर्फ एक पारंपरिक रूप के आधार पे यह रावण दहन करा जा रहा है।
विजयनगर के इस रावण दहन में कोरोना से बचाव का हर संभव ख्याल रखा जाएगा ताकि कार्यक्रम के दौरान कोई भी लापरवाही न बरती जा सके। Bureau report, MP news, Indore.